कुलू से जनजातियक शेतर लाहॉल्स पिती के लिए हेलिकॉप्टर उडाने ना होने से लोग काफी परेशान है कुलू में 1150 लोग लाहॉल्स पिती के लिए और 95 लोग पांगी के लिए हेलिकॉप्टर उडानों का इंतजार कर रहे है जनजातियक शेत्रों के लोगों ने प्रदेश सरकार पर अंदेकी का आरोप लगाते हुए कहा कि प्रदेश सरकार को जनजातियक शेत्रों के लोगों की कोई चिंता ही नहीं है जनजातियक शेत्र लाहॉल्स पिती पांगी चंबा के लिए दो अप्रेल के बाद हेलिकॉप्टर उड़ाने नहीं हुई है जिसकी वज़ा से लाहॉल्स पिती पांगी के सैंकडों की सान कुलू में फसे हुए है हवाई उड़ाने ना होने से लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है मौसम साफ होने की बावजूद भी सरकार जनजातियक शेत्रों के लिए हवाई सुविधाय नहीं दे रही है जनजातियक शेत्रों के लोगों ने प्रदेश सरकार पर अंदेखी का आरोप लगाते हुए कहा कि प्रदेश सरकार को जनजातियक शेत्रों के लोगों की चिंता नहीं है कुलू के उडान प्रभारी अशोक कुमार ने बताया कि कुलू से लाहौल्स पिती के लिए दो हजार असी लोगों ने हवाई उडानों के लिए आवेदन किया था और जिसमें से 930 यात्रियों ने लाहौल्स पिती के लिए हवाई यात्रा की है लेकिन अभी भी 1150 लोग हवाई उडानों का इंतजार कर रहे हैं जहां तक आवेदन की बात है अभी तक लाहौल से पिती जाने के लिए दो हजार असी लोगों ने अभी दन किया था जिसमें से 930 लोग लाहौल जा चुके हैं और जहां तक उडान से समबनित सवाल है उसमें दो तारी दो अपरेल के बाद अभी तक कोई उडान लाहौल के लिए नहीं हुई है जहां तक लाहौल जाने का सवाल है वहां पर अभी तक हमरे पास एक ख़र क्यास पास लोग पेंडिंग बैठे हुए हैं लाहौल जाने के इनजारी में बैठे हैं जिसमें कुछ किसान है बागवान भी है और कुछ या पैशेंट है जो इलाज के लिए यहां है थे जिन में किसी घर में केजुल्टी जोई है ओभी यहां पर अभी इनजारी में है रोतंग मार आलेडी बंद है सुरूंग से लोग सिटी चनल के लिए कुलू से दिलीब ठाकुर की रिपोर्ट